Hello everyone, welcome and welcome back to my channel. तो यहाँ पे हम देखेंगे आपके और आपके पार्टनर के रिलेशनशिप में नेक्स्ट क्या होगा। तो यहाँ पर न्यू मून भी आ रहा है और इलेवन इलेवन पोर्टल भी गया है, ठीक है। देखते हैं इस सब के बीच आप दोनों के रिलेशनशिप में आगे क्या होगा। जनरल रीडिंग के साथ साथ सभी ज़ोडिएक sign के लिए है और timeless reading है, ओके। एनर्जीज हमेशा फ्लक्चुएट होती रहती हैं, ठीक है। कभी न्यू मून पर, कभी फुल मून पर, तो आपको अपनी एनर्जीज़ को कंट्रोल करके रखना है। मूड स्विंग ना हो इसके लिए आप अपने आप को पॉजिटिव रख सकते हैं। आप सॉल्ट बाथ ले सकते हैं, ठीक है। अपनी किसी हॉबी पर ध्यान दे सकते हैं। जिस भी बात से, मतलब पर्सनली किसी पर्सन के साथ नहीं कह रही हूँ मैं, जिस भी सिचुएशन में आपको लगता है कि आप खुश रह सकते हैं, आपको उस खुशी के लिए किसी की ज़रूरत नहीं है। लाइक आपका, आप डांस कर सकते हैं, आप सिंगिंग कर सकते हो, कोई म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट प्ले कर सकते हो, ये सब चीज़ों के लिए मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है। ये सब आप कर सकते हैं। इससे क्या होगा, अच्छा आप शॉपिंग पर जा सकते हैं, ठीक है। ये जो चीज़ आपको ख़ुद को पसंद है, किसी के ऊपर डिपेंड ना करें, वो सारी चीज़ें। जब आपको लगा करे कि न्यू मून या फुल मून आ रहा है, कोई पोर्टल ओपन हुआ है, ठीक है। कलेक्टिव लेवल पर देख लेते हैं आपके पार्टनर के और आपके रिलेशनशिप के बीच में नेक्स्ट क्या होगा। ओके। आपको, आप जिस भी इस रिश्ते के लिए रीडिंग देख रहे हैं, आपके एक्सपेक्टेशंस बहुत ज़्यादा थी या भी हैं इस रिलेशनशिप को लेकर, क्यों ना हो, रिश्तों को लेकर ये उम्मीद ना होगी तो, लेकिन आपको इस सब के बीच में पता है एक काम भी करना है। जिस पर्सन को या जिस रिश्ते को लेकर आपकी उम्मीदें हैं उनको बढ़ाइए मत, बस जो उम्मीद रखी हुई है बस वहीं तक सीमित रखिएगा। क्योंकि हम किसी भी पर देखो, रिश्तों में उम्मीद रखनी बहुत वो तो नेचुरल है। किसी भी एक घर में छोटा बेबी होता है ना, हमें उससे भी एक उम्मीद होती है किसी की, वो किसी और के पास ना जाए, सबके बीच में वो हमारे पास ही आए। छोटी छोटी सी चीज़ें होती हैं ऐसी, ठीक है। हमें कोई एक ऐसा, हमें कोई नेबर ही मिल जाए रास्ते में तो हमें ऐसा लगता है कि अरे उसको ऐसे नहीं मिलना चाहिए था, उसको तो और अच्छे से मिलना चाहिए था, आखिर हम उसके नेबर हैं। <laughs> ये सब चीज़ होती है। लेकिन जो लोग कहते हैं, और मुझे भी ऐसा लगता है कहीं ना कहीं कि हाँ भाई, एक्सपेक्टेशंस थोड़ी सी कम रखनी चाहिए, क्योंकि हम सामने वाले से कैसे उम्मीद कर सकते हैं कि वो हमसे वैसे ट्रीट करे जैसे हम चाहते हैं, ठीक है। बस यही है। चलो हम कार्ड शफल करते हैं। आज का ज्ञान इतना ही है, ओके।
आप लोग, मेरे जो व्यूवर्स हैं ना, उन्होंने अपनी लाइफ को थोड़ा स्मूथ कर लिया है। मतलब आपको ऐसा लगता है ठीक है, अभी फ्लो में जिस तरीके से जाएगी हमारी लाइफ, हम उसी तरीके से आगे बढ़ेंगे, जो कि मैं अभी लेक्चर दी हूँ आपको। कुछ तो मेरे व्यूवर्स हैं, उन्होंने इस चीज़ पे काम करना शुरू कर दिया है कि जिस तरीके से सिचुएशन लेकर जाएगी वैसे ही जाएंगे। मतलब ज़्यादा सोच सोच विचार नहीं कर रहे हैं आप, ना रिलेशनशिप के बारे में ना और किसी भी बात में। ओके, ओके, बॉटम की एनर्जी बहुत ही प्यारी सी आई है। देखो, जो जिस भी रिलेशनशिप के लिए देख रहे हो रीडिंग, उसमें आपको विक्ट्री मिले तो जो भी एक्सपेक्टेशंस है आपकी वो यूनिवर्स पूरी ज़रूर करेगा आपके इस रिश्ते को लेकर। कुछ ऐसी सिचुएशन है जिसको लेकर आप भी और आपका पार्टनर भी थोड़ा सा बातचीत नहीं कर रहे हैं, थोड़ा सा ज़्यादा गिल्ट है, ये म्यूचुअल एनर्जी है। ये रिश्ता आपको लगता है ये ख़त्म हो चुका है, लेकिन ये रिश्ता ख़त्म नहीं हुआ। हाँ, ब्लॉकेजेस थोड़े ज़्यादा हैं, ठीक है। एक तो जिस पर्सन के लिए आप ये रीडिंग देख रहे हैं, हो सकता है ये पर्सन आपसे एज में छोटे हैं। ओके, देखो यहाँ पर ना नेक्स्ट क्या होगा आप दोनों के रिलेशनशिप में। कार्ड्स तो बहुत अच्छे हैं। सिंपली अगर बताऊँ, सबसे पहले ये पर्सन जिससे आप रिलेशनशिप में हैं, ऑन ऑफ सिचुएशन है या बातचीत नहीं हो रही है, बातचीत होके बंद हो जाती है, ये पर्सन के साथ आपका बातचीत शुरू होने वाली है। लाइक ये पर्सन आपको सबसे पहले अनब्लॉक करने वाला है, कॉल आने वाली है इस पर्सन की आपको। ओके, जैसे ही कॉल आएगी इस पर्सन की, धीरे धीरे बातचीत शुरू हो जाएगी। एक तो ये है। अगर हम बाकी एनर्जी की बात करें इस रिश्ते में कि क्या होंगी इस रिश्ते की नेक्स्ट एनर्जीज़, तो यहाँ पर दिख रहा है भाई ये पर्सन किसी और जगह किसी और सिचुएशन में स्टक था, तो अब ये वहाँ से निकल रहा है, लेकिन इसको पता है इसको आपके साथ जस्टिस करना है। जस्टिस हमेशा यूनिवर्स करते हैं, कोई पर्सन नहीं करता है। लेकिन इस ये जो जिसके लिए आप ये रीडिंग देख रहे हैं, आपका पार्टनर ये जानता है कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ इसने कमी छोड़ी है इस रिलेशनशिप में, वो पूरी करेगा ये पर्सन। यहाँ पे कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग भी मुझे यहाँ दिखाई दे रही है, ठीक है। आपने इस पर्सन को बहुत हेल्प किया है, इमोशनली हो सकता है, फाइनेंशियली हो सकता है। ये पर्सन ध्यान नहीं दिया उस वक्त, मतलब आप इससे थोड़ा सा ही टाइम मांगते रहे। अगर ये कोई ऐसा रिश्ता है जो फ्रेंडशिप के लिए है तो आप इस पर्सन से ना सिर्फ टाइम मांगते रहे कि नॉर्मली बात हो जाए, कोई बात नहीं, सिर्फ बात करो।
ठीक है? और अगर ये आप दोनों का लव रिलेशनशिप है, आपका पार्टनर है ये, तो इसके लिए ये है कि आप इससे कहते रहे कि तुम्हें जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपने फैमिली, अपने फ्रेंड्स की, ऑफिस की निभानी है, बिजनेस की निभा लो, लेकिन मुझे मेरा टाइम या मेरा मेरा जो समय है वो तो मुझे दो, ये सारी चीज़ें। लेकिन इस पर्सन ने ध्यान नहीं दिया, तो इसको ना वो सारी बातें ध्यान आ रही, तो ये पर्सन अब आपको समय देगा, आपको केयर भी देगा, इस रिश्ते को लेकर अपनी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी वो भी पूरी करेगा ये पर्सन। डिसीज़न तो इसने लिया है आपके पार्टनर ने कि ये आगे बढ़ेगा आपकी तरफ। बहुत ही प्यारे से कार्ड हैं जो पॉजिटिव एनर्जी दे रहे हैं। ये पर्सन आएगा भी, आ, हो सकता है अभी नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन है या फिर थोड़ा ऑन ऑफ सिचुएशन चल रहा है आप दोनों का, लेकिन डिसीज़न इसने लिया हुआ है कि इस रिश्ते को कंप्लीट तो करेगा ये पर्सन। थोड़ी सी अजीब हरकतें इसकी ये मुझे दिखाई देती हैं कि ये अपनी बात पर थोड़े समय रुकता नहीं है, लेकिन इस बार ये लग रहा है कि हाँ इसने जो डिसीज़न लिया है अभी एक्शन भी लेगा, ठीक है, क्योंकि इसी के साथ हमारे पास किंग ऑफ पेंटिकल भी आया है, नाइट ऑफ पेंटिकल, मतलब इसका जो डिसीज़न है ना इस बार वो एकदम स्ट्रॉन्ग है। किंग ऑफ पेंटिकल के नाइट ऑफ पेंटिकल, मतलब इसको ये जानता है कि अगर कोई भी लोग पीछे से बोलेंगे तो मुझे उसकी बात में नहीं आना है। नेक्स्ट यही होगा रिलेशनशिप में कि ये जो बचकानी हरकतें करता था, डिसीज़न लेके उसके ऊपर वर्क नहीं करता था, अब ये एक्शन भी लेगा, आपके पास आएगा और परमानेंट है, एक ठहराव देते हुए दिखाई दे रहा है मुझे ये पर्सन आपके रिलेशनशिप में। इसने ना काफ़ी ज़्यादा समय ले लिया हुआ है आपकी तरफ बढ़ने के लिए, लेकिन ये पास्ट लाइफ का कनेक्शन है और पास्ट लाइफ के कर्मास भी रिलीज़ हो रहे हैं। जो पास्ट लाइफ की कमी थी वो पूरी हो जाएगी इस रिश्ते की, और ये अब आने वाले समय में रीयूनियन देगा आपको। ये जो समय आ रहा है, न्यू मून गया है, इलेवन इलेवन पोर्टल ओपन हुआ है। मैं चाहती हूँ मैं कभी-कभी इन सब चीज़ों पे रीडिंग करूँ, पर क्या है इसका एक रीज़न है कि पर्टिकुलर मैं एक सिचुएशन पे रीडिंग इसलिए नहीं करती हूँ क्योंकि अगर उस समय पे आपका वो काम थोड़ा ऊपर नीचे हुआ, मतलब नहीं आया, नहीं वो काम हुआ, तो आपका इन सब चीज़ों पर से विश्वास उठ जाएगा। ये दीदी ने तो रीडिंग दी थी। हाँ, कभी-कभी मैं कर देती हूँ रीडिंग, लेकिन एक एक रीज़न सब मुझसे पूछते हैं आप क्यों नहीं करते हो, कभी इलेवन इलेवन एट एट पोर्टल है, ट्वेल्व ट्वेल्व है, तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर वो सिचुएशन में थोड़ी सी अप एंड डाउन आए तो आपका भरोसा उस चीज़ पर से उठ जाएगा। मैं चाहती हूँ वैसे ही आप इन सब चीज़ों पर ट्रस्ट करें, ठीक है। ओके, समय ज़्यादा ले लिया लेकिन होगा, पॉजिटिव आएंगी चीज़ें इस रिलेशनशिप में, रीयूनियन देगा ये रिश्ता, क्योंकि इसी के साथ हमारे पास लवर्स का कार्ड भी है यहाँ पे। ये, ये जो कनेक्शन है ये पास्ट लाइफ का तो है, चाहे अब आप इसको किसी भी तरीके से ले सकते हैं। पास्ट लाइफ कर्मास भी रिलीज़ हो रहे हैं, हो सकता है आप में से कोई कोई तो है जो कि अपने कार्मिक पार्टनर के साथ डील कर रहे हैं, या फिर एक आपको लगता है एक पार्टनर आपका कार्मिक है और एक पार्टनर आपका सोलमेट या ट्विन फ्लेम है। ये सिचुएशन भी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही। कोई एक ऐसी सिचुएशन है जिसमें आप भी स्टक हैं, आपको नहीं समझ पड़ रही हैं चीज़ें कि क्या हो रहा है मेरे साथ, कौन सा पार्टनर कार्मिक है, कौन सा पार्टनर मेरा सोलमेट या ट्विन फ्लेम है, मुझे किसके साथ डील करनी चाहिए। हो सकता है आप अपने कार्मिक के साथ मैरिज मतलब शादी हो चुकी है और आपको अपना ट्विन फ्लेम या सोलमेट अब दिखा है या अब मिला है और आप इस चीज़ में कंफ्यूज्ड हैं, ठीक है। अगर कोई भी ऐसा कंफ्यूजन है तो सच बताऊँ, अपने पास्ट लाइफ कर्मास के लिए यूनिवर्स को सिर्फ सॉरी बोलते रहिए कि मेरे से पास्ट लाइफ में जो भी कुछ हुआ है उसके लिए मैं सॉरी बोलता हूँ या बोलती हूँ। सबसे ईजी है, क्योंकि इसके अलावा भी आप कुछ नहीं कर पाएंगे, तो सॉरी बोलना आपके लिए ज़्यादा बेस्ट रहेगा। और आप प्रे कीजिए कि आपके रीयूनियन हो जाए ये ट्विन फ्लेम या सोलमेट्स जो भी हैं इससे। ये पर्सन ना इस रिश्ते को काफ़ी ज़्यादा, आपको आकर बोला नहीं होगा कभी ये पर्सन की इसकी क्या वैल्यू है इस रिश्ते की इस पर्सन की नज़र में, लेकिन सच कहूँ तो इसकी नज़र में काफ़ी ज़्यादा वैल्यू है, ये मानता भी है। इसको भी आपके साथ मिलकर ना कुछ तो अलग लगा होगा कि कुछ तो है इस रिश्ते में, ठीक है। ये एनर्जीज आई होगी इसको। तो ये, ये जो समय अभी आया है, eleven eleven portal and new moon आसपास आए हैं ये दोनों, तो इसके अंदर ये समय आपको आपके पार्टनर के साथ रीयूनियन करवा के देगा, ठीक है। कॉल मैसेज पे बात होनी बहुत जल्दी शुरू हो जाएगी आपकी इस पर्सन के साथ में। कहीं ना कहीं इस पर्सन की विश है कि ये पर्सन आपके साथ आगे सिचुएशन में क्लियर करें बातों को, जिस नेगेटिव सिचुएशन में वहाँ से निकले, जिस वजह से ये आपको नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में डाला है वो सब आकर ये आपको बताएगा। ये सारी चीज़ें आपके साथ पॉजिटिव होंगी, जल्दी मत कीजिएगा, पेशेंटली डील करना है सारी सिचुएशन को, जल्दी नहीं करना है। घाई कर, करेंगे ना तो आपके इमोशंस अप एंड डाउन हो जाएंगे, इधर उधर हो जाएंगे, फिर आप परेशान होंगे। सबसे पहले अपने इमोशंस को, अपने फीलिंग्स को थोड़ा सा बैलेंस में लाओ, ठीक है, तभी आपको समझ आएगी सिचुएशन कि इस वक्त आपको सिर्फ और सिर्फ शांति से काम लेना है, क्योंकि एक्शन अब आपका पार्टनर लेगा, ठीक है। तो ये थी हमारी आज की रीडिंग। I hope आपको समझ आई है, पसंद आई है। और पर्सनल रीडिंग के लिए आप इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, आईडी मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। Thank you for watching, bye.